अच्छा ये देखिए, इस समय आपको बता दूं ये एक बर्निंग इशू बना हुआ है और इस अभी नाइनटीन्थ को इलेक्शन है, नाइनटीन से इलेक्शन शुरू है। तमिलनाडु में सबसे पहले इलेक्शंस होंगे और अभी वहां पर इस इशू को डिगअप करके कल आया है। अभी आप पूरे यूट्यूब पर यह मुद्दा देखने वाले हैं और आप सुन रहे हैं पहली बार रिपोर्टर हमारे साथ में, हमारे साथ में आप इसकी रिपोर्ट देख रहे हैं ऑन लैब। देखिए एक्सक्लूसिव कवरेज है ये। अभी आप देखिएगा पूरे यूट्यूब पे आपको इसका मुद्दा दिखने वाला है और न्यूज चैनल से भी आपको इसका मुद्दा दिखने वाला है। हुआ क्या, इसकी शुरुआत कैसे हुई? कल मोदी जी ने ट्वीट किया, सुनिएगा। कांग्रेस ने बहुत ही कैलसली, कैलसली का मतलब होता है बहुत ही केयरफ्री तरीके से, बहुत ही केयरलेसली यूथ से रादर से, बहुत ही केयरलेसली उठा करके दे दिया katchatheevu का आइलैंड जो है, बहुत ही केयरलेसली उठा के दे दिया और ये देश कभी इस बात को माफ नहीं करेगा। तो कल मोदी जी ने ऐसा एक ट्वीट मार दिया। और अब ये ट्वीट क्यों मारा ये समझो, और ये है क्या katchatheevu island की ये जो अलग नई कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई है। तो देखिए कहानी कुछ इस प्रकार से आती है, आप जरा मैप पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। देखिए हमारे पास में क्या कंप्लीट मैप है इसका? हाँ भाई है। तो आप देखिएगा ये है तमिलनाडु, ठीक, ये है तमिलनाडु। तमिलनाडु से आप ये देखिए ये रामेश्वरम हो जाता है, यहां पर बना हुआ है हमारा राम सेतु है यहां पर, ठीक। अच्छा, तो यहां से बस थोड़ी दूर ये है आपका कच्चाथीवू के आइलैंड्स। अब katchatheevu island की प्रॉब्लम समझो, हिस्ट्री समझो है क्या। katchatheevu island जो है ये लगभग बारहवीं से चौदहवीं शताब्दी तक की ये आइलैंड्स हुआ करते थे जाफना के राजा के पास में। ये जाफना है, जाफना के राजा का ये आइलैंड हुआ करता था, ठीक है। और बहुत छोटा आइलैंड है ये। आइलैंड का टोटल एरिया जानते हैं कितना है? 260 एकड़। आपको अंदाजे के लिए बता दूं, आपका आईआईटी खड़गपुर भी 280 एकड़ का है। जो मेरा कॉलेज जिससे मैं पास हुआ हूं आईआईटी लखनऊ, ये भी 90 एकड़ का है। तो अब आप समझ लीजिए, एक कॉलेज से तीन गुना एरिया कर लीजिए। इसकी लंबाई आपको बता देते हैं, डेढ़ किलोमीटर लंबा है और मात्र 300 किलोमीटर 300 मीटर चौड़ा है। तो इतना सा है ये katchatheevu island. यहां पर कोई इंसान नहीं रहता क्योंकि यहां पर आप पीने का पानी भी यहां नहीं पा सकते, यहां पर ड्रिंकिंग वाटर है ही नहीं। आप आयरनी देखिए, पूरी तरफ से यहां से पानी से सराउंडेड है। मतलब किसी, जब ईश्वर किसी को देता है तो कैसे, अगर कभी कभी लगता है भगवान का देने का मन नहीं था लेकिन बहुत मांगा है तो दे दिया है। इसको, इस आइलैंड को इतना पानी मिला है कि एक आइलैंड है, सोचिए कि इसके चारों तरफ पानी है लेकिन यहां पर एक बूंद पानी आप पी नहीं सकते। क्यों? क्योंकि ड्रिंकिंग वाटर इस पूरे आइलैंड पे है ही नहीं। सिर्फ एक और एक बिल्डिंग के नाम पर सिर्फ एक चर्च है यहां पर, जहां पर इंडियन प्रीस्ट और जाफना के प्रीस्ट, श्रीलंका प्रीस्ट, दोनों लोग साथ में प्रेयर करते हैं। दैट्स इट. खैर अब ये तो हो गया इस आइलैंड के बारे में, आइलैंड है क्या, अब प्रॉब्लम क्या है इस, इसको लेकर के। हुआ ये कि बारहवीं से चौदहवीं शताब्दी तक जाफना के राजा का रूल हुआ करता था इस आइलैंड के ऊपर।
अब उसके बाद क्या हुआ, ये बात आती है सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी में क्या हुआ भाई, इनके बीच में अपना युद्ध वुद्ध होते रहे और यहां से जो तमिलनाडु के राजा थे, रामानंद करके इनका नाम था, उनके उन्होंने कंट्रोल पा लिया इस आइलैंड का। अब वो रूल करने लगे इस आइलैंड के ऊपर। माने सत्रहवीं शताब्दी, अठारहवीं शताब्दी और उन्नीसवीं शताब्दी में किसका रूल है, वो एक इंडियन रूलर का रूल है वहां पर, ठीक है। फिर क्या हुआ, जब अंग्रेज आए और अंग्रेजों ने पूरा सब कुछ ले लिया तो अब ये आइलैंड अंग्रेजों के अंदर में आ गया। आपको पता है अगर अंग्रेजों का नाम आ गया तो पक्का है बाउंड्री डिस्प्यूट या लैंड डिस्प्यूट तो आना ही आना है, अंग्रेज करते ही यही थे। अब हुआ क्या, अंग्रेजों के जब ये डिस्प्यूट आ गया, अब अंग्रेजों के सामने श्रीलंका की बॉडी ने फिर चैलेंज किया। इंडिया वाले कह रहे थे ये हमारा है, अंग्रेजों के टाइम पर इंडियंस कह रहे थे ये हमारा आइलैंड है, ये कह रहे थे नहीं ये हमारा आइलैंड है। तो इस बात को, मतलब देखिए बिल्लियों की लड़ाई में हमेशा बंदर का फायदा होता है, आप जानते हैं। इस बात को सुलझाने के लिए कि हमारे दोनों के बीच के झगड़े को सुलझाने के लिए लंदन से एक कमीशन आता है और इस कमीशन, ये कमीशन क्या करता है, ये कमीशन उठा करके इस आइलैंड को दे देता है कि भाई ये बात तो सही है, ये आइलैंड इनके पास जाना चाहिए। तो वो आइलैंड चला जाता है श्रीलंका के पास में। क्या हुआ भाई? अच्छा, तो ये आइलैंड जो है, अरे रे रे रे, इतनी टेक्निकल स्क्रिप्ट कहां से आ गई? हाँ, तो ये आइलैंड जो है ये चला जाता है श्रीलंका के पास में 1921 में, ठीक है। अब लेकिन उसी समय जो ब्रिटिश इंडिया के जो ब्रिटिशर साइड, जो ब्रिटिश साइड की जो इंडियन वो थी, इंडियन बटालियन थी इनकी, या इनके जो इंडियन ऑफिसर्स थे, वो अपने ही ब्रिटेन के सर्वे के ऊपर कहते हैं नहीं ये गलत सर्वे है, ये तो हमारा है, हमारा है, हमारा है। तो ये डिस्प्यूट चल रहा था 1921 से कि क्योंकि ब्रिटिशर्स ने जिस डिस्प्यूट की शुरुआत करी, फिर 1947 के बाद जब अंग्रेज गए तो इंडियंस ने भी बोला कि नहीं ये हमारा है, हमारा है, हमारा है। 1974 तक की ये डिस्प्यूट चलता रहा until the then prime minister Indira Gandhi ji stepped up और उन्होंने बोला कि ठीक है, देखो अब डिस्प्यूट क्यों चल रहा था ये भी समझना, क्योंकि इंडियन साइड कह रही थी अरे भाई हमारे राजा जी का सत्रहवीं शताब्दी में उनके पास था, इतने साल तक हमारे राजा के पास में रहा है तो ये हमारा है, और अंग्रेजों ने कैसे ये श्रीलंकन्स को दे दिया। श्रीलंकन्स का कहना था कि भाई ऐसी क्या बात हो गई, अगर आपके राजा का अठारहवीं उन्नीसवीं शताब्दी में है तो ऐसे तो हमारे राजा का बारहवीं चौदहवीं शताब्दी में था, तो हमारा तो और पहले था, तो तो ये हमारा राइट हुआ। अगर आप देखेंगे तो दोनों लोग सही कह रहे हैं। अगर आपको हिस्ट्री में जाना ही है तो आप खाली 200 साल क्यों जाएं, फिर आप 1000 साल पीछे जाइए। तो अब यहां पर दोनों लोग हिस्टोरिकली क्लेम कर रहे थे कि यह आइलैंड हमारा है। तो देखिए गलती यहां दोनों की नहीं है, और आप अगर देखेंगे तो आपको दोनों सही लगेंगे। तो अब क्या हुआ, इसी को बोलते हैं लैंड डिस्प्यूट्स। लैंड डिस्प्यूट्स वही होते हैं जहां दोनों सही होते हैं। अब क्या हुआ, फिर इस डिस्प्यूट को सेटल करने के लिए 1974 में जब ये मामला Indira Gandhi जी के पास पहुंचा तो Indira Gandhi जी ने इस आइलैंड को लिया और इस आइलैंड को दे दिया श्रीलंका को। बोले कैसा डिस्प्यूट है जी, अरे हम लोग आसपास बढ़िया पड़ोसी हैं हम लोग, लीजिए आइलैंड का प्रॉब्लम है ना, लीजिए ये आइलैंड आपका हुआ। बोले डिस्प्यूट कोई नहीं, डिस्प्यूट, बस अच्छे से रहते हैं आराम से। तो बेसिक, और उन्होंने रिमार्क क्या दिया, उन्होंने बोला देखो भाई ऐसा है, हमने अपने फ्रेंडली टाइज को, हमने अपने दोस्ती को और गहरा करने के लिए जो बोन ऑफ कंटेंशन थी, जिस चीज के ऊपर लड़ाई हो रही थी, हमने उठा के वो दे दी। अब देखो हमने लड़ाई सॉल्व कर दी हमने। तो इसी चीज को लेकर के अब ये सब चीजें पता कैसे चली कि Indira Gandhi जी ने इसको उठा करके दे दिया था कि मतलब इसके लिए कोई भी कुछ नहीं, सिंपली रिश्तों को सही करने के लिए कि भाई रिश्ते सही हों। हालांकि बहुत टेंस रिश्ते नहीं थे हमारे नाइनटीन सेवेंटीज में, इनफैक्ट श्रीलंका से हमारे रिश्ते कभी से टेंस नहीं रहे हैं। तो उन्होंने उसको दे दिया था। ये पता चला अभी रिसेंटली आरटीआई के थ्रू, जब आरटीआई डाली गई तो ये चीज पता चली। और उसमें भी ये पता चला कि जब केंद्र सरकार ने 1975 में ये दिया तब तमिलनाडु से डिस्कस भी नहीं किया गया, यानी कि स्टेट को बताया भी नहीं गया। तो ये इशू आया। और अभी पिछले पांच सात साल में कई बार वहां के चीफ मिनिस्टर ने बोला भी। अच्छा, अब यहां पर बात आती है कि ये तो हो गया, आपको ये पूरा इशू समझ आ गया पहले, अब समझो। तो अभी मोदी जी ने यही बताया, कल उन्होंने ट्वीट किया कि भाई देखो बहुत ही गंदी बात है कि कैसे बहुत ही केयरलेसली ये पूरा जो आइलैंड है ये उठा करके दे दिया गया। और कटचीवू के, अच्छा अब समझो, अब प्रॉब्लम, अब तमिलियंस के लिए इतना इंपॉर्टेंट इशू क्यों है इसको समझो। देखो यहां पर क्या है, इंडियन साइड में फिशिंग बहुत ज्यादा हो चुकी है, बहुत ज्यादा। तो ये जो एरिया है ना, यहां पर क्या होता है, अच्छा इंटरेस्टिंग बात अभी दो बताऊंगा, अभी ध्यान से सुनना। ये जो एरिया है यहां पर बहुत ही कम फिशेस बची हैं, तो फिशरमैन फिश ढूंढने के लिए आगे जाते हैं। ट्रेडिशनली वो ये मानते हैं कि ये आइलैंड हमारा है, तो वो यहां चले जाते हैं। और Indira Gandhi जी ने क्लॉज में ये लिखवाया था कि देखो ऐसा है कि ये आइलैंड हो गया है श्रीलंका का, लेकिन उसको इस्तेमाल दोनों लोग करेंगे, इंडिया और श्रीलंका दोनों लोग करेंगे। अब सुनिएगा, इतनी इंटरेस्टिंग बात आ रही है, अब लीगल बात आ रही है, बहुत इंटरेस्टिंग लीगल बात बताते हैं आपको। इसीलिए बोलते हैं कॉन्ट्रैक्ट हमेशा बहुत क्लियर लिखना चाहिए। Indira Gandhi जी के उस कॉन्ट्रैक्ट में लिखा था कि ये आइलैंड देखो है तो श्रीलंका का, लेकिन इसको इस्तेमाल इंडिया श्रीलंका दोनों के लोग कर पाएंगे। उनका मतलब था कि इसके आसपास फिशिंग जो है वो दोनों लोग कर पाएंगे। और श्रीलंकन्स ने समझा कि अच्छा इसको इस्तेमाल करना है ना, इसका मतलब जो वो चर्च बना हुआ है ना वहां पर, वहां दोनों लोग पूजा कर सकते हैं, वहां यहां इंडियन फिशरमैन भी इसके ऊपर आकर के अपने जो नेट्स हैं अपने नेट्स को सुखा सकते हैं, अपनी बोट अगर कुछ खराब हो गई हो तो उसको यहां थोड़ी देर रेस्ट करा सकते हैं, वो लोग यहां आकर के थोड़ी देर रेस्ट कर सकते हैं, लेकिन मछली नहीं पकड़ सकते। और उन्होंने जो कॉन्ट्रैक्ट में वर्ड लिखवाया था वो था both of them can use. उनका उनका मतलब यह था कि यूज का मतलब है कि भाई ऐसा है यहां पर भी आके मछली पकड़ सकते हैं, लेकिन वो स्पेसिफाई नहीं किया गया कि मछली पकड़ सकते हैं। तो इंडिया कहता है कि भाई हमारे प्राइम मिनिस्टर में तो लिखवाया था कि पकड़ सकते हैं, हमारे प्राइम मिनिस्टर ने लिखवाया था यूज कर सकते हैं। ये कहते हैं तो यूज करने का मतलब तो ये होता है कि आओ घर आओ, यहां पर अपने नेट सुखाओ। तो ये सोच रहे हैं जैसे लोगों में लड़ाई होती है ना, नहीं तो ये कहां लिखा है, वही सेम लड़ाइयां देशों में होती हैं, सेम लड़ाइयां चल रही हैं यहां पर। ये है इस पूरे आइलैंड की कहानी, ठीक है।
आपको समझ आ गया? तो ये है पूरी katchatheevu islands की स्टोरी की कि क्या है क्या, और अब यहां पर शुरू होगा मामला। इसका एक एकड़ जो है वो दिखता है और लगभग 80 एकड़ इसका ये पानी के अंदर है, तो टोटल 240 एकड़ का है ये, और कुछ नहीं, डेढ़ किलोमीटर लंबा और 300 मीटर चौड़ा आइलैंड है ये, और कुछ नहीं। अब इसी के रिस्पॉन्स में कल मल्लिकार्जुन खड़गे जो कि कांग्रेस के स्पोक्स पर्सन है, उन्होंने क्या बोला? उन्होंने बोला अच्छा ये तो बड़ी अच्छी बात हो गई। सुनिएगा, देखिए उन्होंने बोला पॉलिटिक्स इज वेरी इंटरेस्टिंग. उसी में मल्लिकार्जुन खड़गे साहब ने बोला कि देखिए ये क्या बात होती है, अगर हमारी Indira Gandhi जी ने कोई आइलैंड दिया तो वो इतनी गंदी बात हो गई है, और आपने 2015 में जो लैंड अग्रीमेंट किया 111 एनक्लेव थे उसमें, उसमें 111 एनक्लेव आपने बांग्लादेश को दे दी और इक्यावन एनक्लेव आपने ले लिए, तो ये बड़ी अच्छी चीज हो गई। ये आपने उसके बाद अपने आप की तारीफ कर ली, ये क्या बात होती है? तो जो वॉर ऑफ वर्ड्स है, अब दोनों तरफ से वॉर ऑफ वर्ड्स शुरू हो चुका है। और अब देखिए, अब आपको अब, अब नेशनल मीडिया में आपको ये बात मिलेगी। तो उम्मीद है आपको katchatheevu islands का इशू समझ में आ गया है। ठीक, देखते रहिए, बने रहिए लैब के साथ ऐसे ही इश्यूज को जानने के लिए। ठीक, अब यहाँ पे क्या होगा, अब यूट्यूब टीम इतने को कट करेगी यहाँ से और डालेगी अलग से <laughs> ताकि जिन लोगों को सिर्फ katchatheevu islands का वीडियो चाहिए वो उसमें देख लें। इसलिए हमने आखिरी लाइन बोल दी कि देखते रहिए, जुड़े रहिए लैब के साथ। ठीक है, आइए चलिए। ठीक, हाँ, और आप अब टाइम ना वेस्ट करिएगा, अब इतना ही है खाली। अच्छा, ये राजा साहब का जो नाम बताया ये था राजा रामनाथपुरम तमिलनाडु के। तो ये देखो यहां तक सिर्फ अगर, अच्छा देखो आप न्यूज कैसे देखो, किसी भी न्यूज को दो तरीके से कैसे समझा जाता है। अगर आप सिर्फ इतना सा देखो इस न्यूज को तो आप पूरी तरीके से वेवर करेंगे, अरे हाँ यार इंडिया की बात एकदम सही है, ये क्या बात होती है, हम तमिल तमिलियंस को क्यों दे दें, क्योंकि यहां पर सिर्फ इतनी सी बात लिखी है, earlier it was owned by Raja of Ramanathapuram Tamil Nadu and later became part of Madras presidency. मतलब आपको देख के लगेगा कि यार पहले ये रामना, अच्छा हमारे राजा की प्रॉपर्टी थी तो उनको क्यों दे दी, अरे बिल्कुल सही बात है, इंडियन ने इंडिया एकदम सही स्टैंड है इंडिया का, हम क्यों दे दें उनको। बट उनका पॉइंट क्या है कि भाई साहब अगर आप 100-200 साल पहले जा रहे हो, 300 साल पहले जा रहे हो, तो फिर ऐसा करते हैं कि फिर 600 साल पहले चलते हैं। उस समय तो फिर हमारे राजा का था, जाफना के राजा का था वो, मेडिवल, अर्ली मेडिवल हिस्ट्री में वो तो जाफना के राजा का था। तो अगर आप 200 साल जाना है तो 600 साल पहले क्यों नहीं जाते हो? तब आपको समझ में आएगा हाँ यार बात तो दोनों की सही है। इसीलिए बोलते हैं कि मतलब आधा सच और पूरा सच, सच है ये, झूठ नहीं है, बट आधा सच था खाली ये। समझ गए? चलिए आगे।